नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। JNU एक बार फिर से विवादों के केंद्र में है। अब यहां के शिक्षकों ने आरोप लगाया है कि यहां पर शिक्षा पर नए तरीके से हमले हो रहे हैं, जिसके तहत न सिर्फ उनको प्रमोशंस में देरी की जा रही है, लेकिन जो रिक्रूटमेंट्स हैं उन पे भी कहीं ना कहीं असर पड़ा है, स्टूडेंट बॉडी की फंक्शनिंग पे कहीं ना कहीं असर पड़ा है। इन्हीं सारी चीज़ों पर बात करने के लिए हैं आज हमारे साथ D K Lobiyal. Lobiyal sir JNU teachers association के प्रेसिडेंट हैं। और लोबियाल सर, आज आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है, उससे पहले कि ये हमारी बातचीत है, आखिर मैं ये कहूँ कि ये क्या अर्जेंसी है कि आप लोग ये आरोप लगा रहे हैं सरकार पे या फिर यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन पे कि JNU एक नए तरीके का हमला झेल रहा है? अगर आप बता पाएँ कि ये हमले किस तरीके के हैं।
देखिए, पहली बात तो अर्जेंसी इसलिए है, आपने अर्जेंसी की बात की कि 2016 से जो हमारा यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रक्शन का जो प्रोसेस चल रहा था, हमें उम्मीद थी कि 22 में नए वाइस चांसलर आने के बाद शायद रुकेगा। अब नए वाइस चांसलर को एक साल सात आठ महीने हो गए, अगर आप देखें तो फरवरी 2022 से आज हम सितंबर 2023 में हैं, तो it is more than one and half year, डेढ़ साल से ऊपर हो गया। सो हमने देखा कि इसमें कोई परिवर्तन नहीं आया, तो इसलिए अर्जेंसी नहीं है। हमने बहुत इंतज़ार किया है कि शायद परिवर्तन आएगा, लेकिन जो चीज़ें डिस्ट्रक्शन का चल रहा था वो अभी भी चल रहा है। कैसे चल रहा मैं आपको समझाता हूँ। पहली बात, मैं रिक्रूटमेंट से ही चलता हूँ। आप देखेंगे कि रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है और जिसमें ट्रांसपेरेंसी पहला मुद्दा है। आज की तारीख में आप अगर JNU की साइट में देखेंगे कौन शॉर्टलिस्ट हुआ, उसके नाम आपको नहीं दिखते हैं। आपने फॉर्म का नंबर डाल दिया, अब मुझे ये पता नहीं कि रोहित जी शॉर्टलिस्ट हुए कि नहीं हुए, तो और कौन-कौन शॉर्टलिस्ट हुए, सो बिल्कुल इनट्रांसपेरेंट हो गया। एक बात। दूसरी बात, आप जो इंटरव्यू कैंडिडेट को टाइम दे रहे हैं, एक हफ्ते का भी टाइम नहीं दे रहे हैं। आपने आज लगाया, कहा ग्रीवेंसेस दे दो, दो दिन के बाद उसको डेट दे दी कि तीसरे दिन आप इंटरव्यू देने आ जाइए। तो इसका मतलब आप कैंडिडेट को फोर्स कर रहे हैं कि आप ऑनलाइन इंटरव्यू दीजिए, because आप कोई दिल्ली में, हर कोई दिल्ली में नहीं रहता है। तो ये जो प्रोसेस पूरा है, एक तो ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल ख़त्म है। जो भी स्क्रीनिंग कमेटी ने शॉर्टलिस्ट किए उसके ऊपर एक सुपर पावर जिसको बोलते हैं internal quality assurance cell IQAC, वो किसको शॉर्टलिस्ट कर लेगा स्क्रीनिंग कमेटी के बावजूद भी जो उसके पावर में नहीं है। तो ये पूरा ही सिस्टम ऐसा हो गया कि आप किसी को भी अंदर कर लें, बुला लें इंटरव्यू के लिए, किसी को भी बाहर कर दें। तो एक तो ये मुद्दा है। उसके बाद भी जो प्रोसेस चल रहा है उसमें यह है कि मुझे पता होना चाहिए मेरे पैरेलल कंपटीशन में कौन है, ये मुझे आज की तारीख में पता नहीं है। तो फाइनली जब सिलेक्शन होता है तो केवल केवल जोड़ सिलेक्शन में। और एक मुद्दा जो हमारी इंटरनल फैकल्टी है, दो तरह के होते हैं कि भाई मैं भी अप्लाई कर सकता हूँ JNU में प्रोफेसरशिप के लिए अगर मैं एलिजिबल हूँ तो।
जो भी कैंडिडेट इंटरनल एलिजिबल हैं उनको ये इस तरह से हरेस किया जा रहा है कि आपको डबल प्रमोशन नहीं देंगे क्योंकि आप असिस्टेंट प्रोफेसर, आप प्रोफेसर नहीं बन सकते। जबकि यूजीसी की गाइडलाइन है कि आप 10 साल में, आपकी 10 साल का अगर अनुभव है टीचिंग और रिसर्च का, आप प्रोफेसर के लिए आपकी योग्यता बनती है। तो बात यह है कि आप मुझे मेरी योग्यता और मेरी उसके प्रोफेसर के लिए, अगर मैं उसके लिए, अगर आप एकेडमिकली में फिट नहीं हो तो आप मुझे रिजेक्ट कर सकते हैं, बट जो हरेसमेंट है कि आपको डबल प्रमोशन नहीं मिलेगा, आप इसके लायक नहीं, एक मिल गया आप बहुत काफ़ी है, ये जो इंटरनल फैकल्टी का हरेसमेंट है ये बहुत ही, इसको हम स्वीकार नहीं करते, इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल. ये प्रोसेस में बहुत सारे फैकल्टी ऐसे जो डिस्करेज हैं, आप बाहर से तो किसी के 10 साल में ले लेंगे, वो उसको डबल प्रमोशन हो जाता है, लेकिन अंदर वाले को क्यों नहीं हो सकता? अगर मैं ज़्यादा योग्यता रखता हूँ तो मैं भी उसका हकदार हूँ। तो टीचर्स का जो हरेसमेंट हो रहा है आपके इंटरव्यू के प्रोसेस में, वो बिल्कुल ही नाजायज़ है, उसकी वो एक्स्ट्रा एकेडमिक है जिसकी ज़रूरत नहीं है। तो एक तो मुद्दा ये है, दूसरा ट्रांसपेरेंसी का मुद्दा मैंने पहले बताया। तो ये मेन मुद्दे हैं जो हमारे रिक्रूटमेंट के।
तो जब आपका जैसे ये नोट देखते हैं तो उसमें आप शिक्षा पे जो असर पड़ रहा है उसके बारे में भी बात करते हैं। फिर आप ये भी कहते हैं कि जो सी यू एट जैसा जो एग्ज़ाम आया जिसमें एन टी ए को आपने भागीदार बनाया, JNU ने कोई भी मेमोरेंडम ऑफ अंडरटेकिंग जो है वो साइन नहीं किया, एम ओ यू साइन नहीं किया एन टी ए के साथ, इसके बावजूद जो है आप उसी प्रोसेस से जा रहे हैं। बच्चों पे किस तरीके का असर पड़ा? बच्चों से मेरा मतलब है कि छात्रों पे किस तरीके का असर है और शिक्षा पे यहाँ पे किस तरीके का असर है?
देखिए, आपने जो सी यू टी का मसला उठाया और एन टी ए का, JNU एन टी ए में पहले ही चला गया था, लेकिन सी यू टी का आप असर देखिए। एक तो हमारा जो एकेडमिक कैलेंडर है, पहली बात तो मैं टीचिंग और लर्निंग की बात करूंगा कि आपके दो दो कैलेंडर एक साथ चल रहे हैं, दो या तीन कैलेंडर एक साथ चलते हैं। हमें आज की तारीख में ये पता नहीं हम कौन से सेमेस्टर को पढ़ा रहे हैं। किसी का एडमिशन जनवरी में होता है, किसी का सितंबर में होता है। तो आप एक तो प्रोसेस हो गया, आज की तारीख में भी आपको ये पता नहीं कि एक सेमेस्टर कब शुरू होगा और कब सेमेस्टर चलेगा। जब तक सी यू टी के पास ये एडमिशन का प्रोसेस रहेगा कि सी यू टी और एन टी ए के लिए जो है सी यू टी लीस्ट प्रायोरिटी है, पहले नीट, जे ई, then C U T, उसके बाद पी एच डी के एडमिशन होते हैं। तो एक तो पूरा जो शैक्षणिक सत्र है हम छोटा कर रहे हैं, जो एक सेमेस्टर छः महीने का या चार महीने का होता है उसका हम दो महीने में तीन महीने में ख़त्म कर रहे हैं। तो इसकी क्या टीचिंग लर्निंग होगी? एक तो असर इसका ये है। तीसरा ये है कि जब आप ऑनलाइन कर रहे हैं तो पूरा देश में सारे बच्चों के पास टेक्नोलॉजी एक्सेस नहीं है। कोई रिमोट किसी विलेज का बच्चा है वो आज की तारीख में कंप्यूटर से एग्जाम नहीं दे सकता है, उसी कोई ट्रेनिंग है नहीं। तो ये डिसएडवांटेज जो ग्रुप है उनके लिए और डिसएडवांटेजेस है कि उनको ऑनलाइन मोड में एग्जाम देना पड़ेगा। दो बात। तीसरी बात, जो स्टूडेंट इस एग्जाम के थ्रू आ रहे हैं सारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है।
आप सोशल साइंस में कैसे इमेजिन कर सकते हैं जहाँ राइटिंग स्किल्स भी चाहिए, वहाँ बच्चा मल्टीपल चॉइस सिस्टम से सेलेक्ट होकर आएगा तो उसको वो क्या कर सकता है। तो असर एक तो टीचिंग लर्निंग में कैलेंडर डिस्टर्ब हो गया, दूसरा जो प्रोसेस में आप एम सी क्यू से स्टूडेंट सेलेक्ट करके आ रहे हैं उनकी क्वालिटी का इशू है, तीसरा इशू मैंने जो बताया कि भाई जो डिसएडवांटेज ग्रुप है वो जो है कैसे टेक्नोलॉजी को एक्सेस करेगा।
ए, एक सवाल ए, एक सवाल जो मेरा मेरा था आ, आ, मतलब क्या बाकी यूनिवर्सिटीज़ में हम देख रहे हैं कि जो गर्ल स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या घटी है, क्या ये यूनिवर्सिटी दिल्ली JNU में भी हुआ है?
इसी में एक और बात बता दूं, ऐड कर दूं मैं, बिल्कुल बिल्कुल JNU में भी गर्ल्स की, मैं इसी बात को कहना चाह रहा था उस समय कि तीसरा जो इसका परिणाम है कि जो गर्ल्स का जो रेशियो है वो घट गया है। तो ये बड़ा एक, हम जेंडर आज बिल पास कर रहे हैं कि भाई हमने वुमेन रिजर्वेशन बिल पास कर दिया, but at the same time JNU में भी सीयूईटी प्रोसेस के थ्रू जो जेंडर रेशियो वो गड़बड़ हो गया है। JNU में नहीं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी गड़बड़ हो गया है। तो ये बहुत बड़े चैलेंजेज हैं। तो इसलिए जो है ना, और दूसरी जो डाइवर्सिटी अलग अलग यूनिवर्सिटी की, हर यूनिवर्सिटी जब अपना टेस्ट लेती थी तो हम अपने ढंग से स्टूडेंट सेलेक्ट करते थे। अब आप कहते हैं one size fits to all, सबको हम एक ही। और हमारे एक विशेषता ये है कि हमारे पास ऐसे कोर्सेज हैं जो इंटरडिसिप्लिनरी हैं, जिसमें हिस्ट्री वाला, सोशोलॉजी वाला, बहुत सारे डिसिप्लिन के लोग आते हैं। उनका आप टेस्ट कैसे लेंगे? आप केवल हिस्ट्री वाले को लेंगे? अगर सारे मेरिट में हिस्ट्री वाले, सारे हिस्ट्री वाले आ जाएंगे। जो डिसिप्लिन, मल्टी डिसिप्लिनरी की जो अपनी डाइवर्सिटी है वो ख़त्म हो चुकी है। जैसे एक हमारे पास सेंटर है लेबर एंड इनफॉर्मल सेक्टर, वहाँ हिस्ट्री, सोशोलॉजी, इकोनॉमिक्स सब लोग आते हैं। अब आप किसको सेलेक्ट करेंगे? हिस्ट्री वाले टॉप करके तो सारे हिस्ट्री वाले आ जाएंगे। तो ये जो डाइवर्सिटी है मल्टी डिसिप्लिन में, ये कैसे आप मेंटेन करेंगे? ये जो सी यू टी एक पैटर्न एग्जाम का आपने एम सी क्यू बनाया, तो बहुत बड़े इंप्लीकेशंस हैं ओवरऑल एजुकेशन सिस्टम पर।
तो आपका जो नोट को हम देखें तो उसमें ये भी है कि आप ये कह रहे हैं कि एडमिन जो है उसका ध्यान जो है वो एजुकेशन फाइनेंस के जहाँ तक सवाल है तो एजुकेशन से बाकी सारी चीज़ों की ओर गया है, इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप?
देखिए, आप इसको लार्जर स्केल पर देखेंगे तो एक तो फंड की जो सिचुएशन है द गवर्नमेंट की साइड से, आपने बीच में देखा JNU में हॉस्टल के फॉल सीलिंग सीलिंग गिर रही थी और स्टूडेंट का आंदोलन भी हुआ। तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कंडीशन है, लैक ऑफ द फंड्स है, सरकार पैसे नहीं देती है। अब यूनिवर्सिटी का भी फोकस देखें कि क्या कोई वाइस चांसलर फंड लाने के लिए कोशिश कर रहा है कि नहीं कर रहा है, राइट?
लोन लिया है ना आप लोगों ने?
नहीं, लोन अप्लाई किया है, अभी हमें क्लियर नहीं आज की डेट में कि लोन आ गया कि नहीं। एक बार जब मम्मी डाला वाइस चांसलर थे, लोन सैंक्शन हुआ था और सैंक्शन होने के बाद यूनिवर्सिटी ने लिया नहीं है। देन नए वाइस चांसलर आने के बाद उसको क्लेम किया तो उन्होंने कहा कि आपको लोन एक साल के लिए दिया गया था, आपने इसको क्लेम नहीं किया, आपको री अप्लाई करना पड़ेगा। तो नए वाइस चांसलर ने री अप्लाई किया, एक सौ कुछ करोड़ अप्लाई किया था। अब वो अभी तक आया कि नहीं आया बहुत क्लियर नहीं है।
सो लोन जब आप लेंगे तो आपको उसको पे बैक भी करना है। कहाँ से करेगा? फीस बढ़ाएंगे और ये बर्डन स्टूडेंट पाएगा। JNU की एक जो अपनी खूबसूरती है, जहाँ पर हमारे मार्जिनलाइज सेक्शन के और डिप्राइव्ड सेक्शन के और रिमोट रीजनल डिप्राइवेशन से जो स्टूडेंट आते हैं पढ़ने के, अगर आपकी फीस बढ़ती है और उन पर बर्डन जाता है तो जो JNU का सोशल इक्विटी का जो कल्चर है ना, वो ख़त्म हो जाएगा।
तो एक जो जा-, जाहिर सी बात है, एक जो लाजिम क्वेश्चन बनता है वहाँ पे वो ये कि कोई यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन या कोई, अ, अ, मैं ये कहूँ सरकार, वो क्यों नहीं चाहेगी कि उसकी यूनिवर्सिटी प्रॉस्पर करे?
नहीं, कोई सरकार या कोई एडमिनिस्ट्रेशन की बात नहीं है। सी, सवाल यह है कि जब आपको
मतलब मैं ये सवाल आपने, आपसे इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि आपने नोट में ये भी कहा है कि एक पूरा स्मीयर कैंपेन चला, JNU के खिलाफ, असॉल्ट्स हैं नए तरीके के, इसलिए मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा हूँ।
बिल्कुल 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 सही सवाल है। अब देखिए, जब एनईपी जब आता है तो एनईपी इज पूरा ही प्राइवेटाइजेशन की तरफ है। जब तक आप जो पब्लिक इंस्टीट्यूशन है और जो अच्छा इंस्टीट्यूशन है उनको आप डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे, तब तक आप प्राइवेट एजुकेशन को भी प्रॉब्लम है। तो आपको पहले ग्रेजुअली उनको डिस्ट्रॉय करना, फिर आप कहिए कि ये नालायक हैं और यूनिवर्सिटी ठीक से नहीं चल रही, इसलिए हमें सब प्राइवेट एजुकेशन करना है। तो ये जो destruction from the government to the administration है, ये एक जो हमने कहा systematically and strategically public education system को ख़त्म करके पूरा एजुकेशन को कमर्शलाइज एंड प्राइवेट करने की तरफ है।
तो एक समय में पब्लिक स्कूल्स के साथ हुआ।
हाँ, दिस इज यस यस, पहले स्कूल के साथ हुआ, यूनिवर्सिटी के साथ में होगा। तो इसमें जो सफ़रर हैं, जो सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप है, they will be the sufferer अगर आपके पब्लिक एजुकेशन सिस्टम पूरा डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो हमारी लड़ाई पब्लिक एजुकेशन सिस्टम को सेव करने की है आज की तारीख में।
शुक्रिया। तो ये थे डी के लोबियाल। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।